नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। अब तक आपने मुफ्त के कई स्कूल और शिक्षा संस्थानों को संचालित होते हुए देखा होगा, लेकिन जब शिक्षा के बदले में आपके बच्चे के फीस के रूप में कचरा मांगा जाए तो यह आश्चर्यचकित होगा। आपके बच्चों के स्कूल फीस के नाम पर राशि नहीं, सिर्फ कचरा की मांग की जाए तो आपको आश्चर्य जरूर होगा, लेकिन यह हकीकत है। बिहार के गया जिले के बोधगया में एक ऐसा ही स्कूल है जहां बच्चों से स्कूल फीस नहीं ली जाती है, बल्कि उन्हें पढ़ाई तो मुफ्त में कराई जाती है, लेकिन उनसे कचरा जरूर वसूल किया जाता है। इसके लिए बाज़ाब्ता उन्हें एक बैग भी दिया जाता है जिसमें वे सूखा कचरा चुनकर स्कूल ला सके। बोधगया के बसाड़ी ग्राम पंचायत के सेवा बीघा में एक ऐसा ही स्कूल है जहां बच्चों को मुफ्त शिक्षा दी जाती है, लेकिन उनसे सूखा कचरा मंगवाया जाता है। बच्चे घर और सड़क से लाए कचरे को स्कूल के गेट के पास रखे डस्टबिन में नियमित रूप से डालते हैं। पद्य पानी एजुकेशन एवं सोशल फाउंडेशन से संचालित पद्य पानी स्कूल के बच्चों के द्वारा घर या रास्ते से जो भी प्लास्टिक का कचरा लाया जाता है उसे स्कूल के बाहर बने डस्टबिन में डालना होता है। बाद में इस कचरे को रिसाइकिल होने के लिए भेज दिया जाता है। कचरा बेचकर जो पैसा इकट्ठा होता है उस पैसे को बच्चे की पढ़ाई, खाना, कपड़ा और किताबों पर खर्च किया जाता है। बता दें, विश्वविद्यालय में बिजली का कनेक्शन नहीं है, बल्कि स्कूल का संचालन सौर ऊर्जा से किया जाता है। संस्था के को फाउंडर बताते हैं कि इस स्कूल की शुरुआत 2014 में की गई थी, लेकिन यह कार्य 2018 से चल रहा है। उन्होंने कहा कि विद्यालय बोधगया इलाके में है, जहां प्रतिदिन हजारों की संख्या में देश विदेश से श्रद्धालु पहुंचते हैं। उन्होंने कहा कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का प्रयास भी देश को स्वच्छ और सुंदर दिखाने का है। वो बताते हैं कि बोधगया का इलाका स्वच्छ एवं सुंदर दिखे, साथ ही प्लास्टिक पर्यावरण के लिए काफी नुकसानदायक है और इससे जलवायु परिवर्तन होता है। उन्होंने आगे कहा कि अभिभावक के बच्चे कचरा चुनते हैं सड़कों पर से, तब वह खुद भी सड़क पर कचरा फेंकने से बचते हैं। इसके अलावा आसपास के लोग भी बच्चों को कचरा उठाने के कारण जागरूक हुए हैं, जिनसे इस इलाके में सड़कों पर कचरा कम दिखता है। पद्यपानी स्कूल में वर्ग एक से आठ तक के बच्चों की पढ़ाई होती है। इस स्कूल को बिहार सरकार से मान्यता भी मिल चुकी है। फिलहाल इस स्कूल में लगभग 250 गरीब परिवार के बच्चे पढ़ने आते हैं। इस कार्य के बाद बच्चों में भी जिम्मेदारी का एहसास दिख रहा है। बच्चे भी कहते हैं कि हम भी तो समाज को कुछ योगदान दे पा रहे हैं। deswanews में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।